तभी आप उसे पोर्ट कर पाएंगे। तीसरा पॉइंट है कि अगर मैं जियो छोड़ करके BSNL में जाता हूं तो ये चेक करना काफ़ी ज़रूरी है कि हमारे एरिया में BSNL का टावर है या नहीं है। हमारे एरिया में BSNL 2G है, 3G है या फिर 4G है या फिर 5G है। तो ये पहले हमें चेक करना होता है। अब मान लीजिए कि जियो छोड़ करके हम BSNL में आते हैं और हमारे एरिया में नेटवर्क ही नहीं है तो हम उसे क्या करेंगे? ना ही हम किसी को कॉल कर पाएंगे और ना ही इंटरनेट चला पाएंगे, जैसे यूट्यूब वगैरह कुछ भी हम नहीं चला पाएंगे। तो ये सबसे ज़रूरी है कि हम चेक करें कि हमारे एरिया में BSNL का टावर है या नहीं है। और सबसे अच्छा बात ये भी आप अपने मोबाइल से ही चेक कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे चेक करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउजर ओपन करना है। उसके बाद इसके सर्च बार में जाएंगे। उसके बाद आपको सर्च करना है NPERF। जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर देखिए पहले नंबर पर एक वेबसाइट दिखेगा। इस वेबसाइट को ओपन करेंगे। यहाँ पे मैं सिम पोर्ट करने का प्रोसेस और पोर्ट करके भी दिखाऊंगा, लेकिन सबसे पहले हम चेक करते हैं कि हमारे एरिया में BSNL का नेटवर्क कैसा है। तो यहाँ पे जैसे ही इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो जो भी हमारा करंट सिम है, जैसे मान लीजिए कि मेरे पास एयरटेल का सिम है, तो यहाँ पे इंटरनेट स्पीड हमें बताएगा कि अभी एयरटेल का इस एरिया में क्या स्पीड है। तो यहाँ पर देखिए स्टार्ट टेस्ट का ऑप्शन आएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि आपके एयरटेल में या फिर जिस भी कंपनी का सिम आप यूज करें उसका क्या नेटवर्क है, उसका इंटरनेट का स्पीड क्या है। तो यहाँ पर अभी के टाइम में मेरे पास 5 से 6 जीबी का डाउनलोड स्पीड है, जो कि काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर देखिए आप खुद भी टेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे मेरे को इस कंपनी का नहीं देखना है, मेरे को तो BSNL का चेक करना है, क्योंकि मैं सिम पोर्ट करने वाला हूँ। तो जस्ट आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए एक सेक्शन दिखेगा स्पीड मैप, इस पर आपको क्लिक करना है। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए three G, four G, five G सभी चीज़ें यहाँ पे चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कंट्री है, इंडिया ही रहने देंगे। उसके बाद इस पर क्लिक करेंगे। अब उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चेक करेंगे कि किस सिम का, किस कंपनी का आप नेटवर्क यहाँ पे देखना चाहते हैं। तो जैसे मैं BSNL का देखना चाहता हूँ तो इस पर मैं क्लिक करूंगा। अब उस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर देखिए हमें पिन कोड डालने का ऑप्शन आएगा। आप अपनी सिटी का नेम या फिर पिन कोड नंबर यहाँ पे डालें। तो यहाँ पे सबसे इजी होता है कि आप अपने पिन कोड नंबर को यहाँ पे डालेंगे, जो आपके आधार कार्ड पे पिन कोड है। तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ। तो जैसे मैं अभी करंट मैं यहाँ पे पानीपत में हूँ तो यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ 132 103, ये पानीपत का पिन कोड है। तो यहाँ पर देखिए पिन कोड ले लिया है, जस्ट इसी पर क्लिक करेंगे। पूरा एड्रेस है।
अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे कुछ देर वेट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए जो प्लस आइकन है इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही प्लस आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए पानीपत का यहाँ पे लोकेशन यहाँ पे ले लिया है। ये मैप काफ़ी स्लो अभी ओपन हो रहा है क्योंकि अभी के समय में काफ़ी ज़्यादा लोग अपने सिम को पोर्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पे आकर के अपना स्पीड चेक कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए मैप खुलने में थोड़ा सा टाइम लेगा, तकरीबन आपको दो से तीन मिनट यहाँ पे वेट करना है। अब दोस्तों देखिए मैं पाँच से दस मिनट वेट किया तब जाकर के ये रीलोड हुआ है, क्योंकि अभी इस पर काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक है। तो यहाँ पर देखिए कैसे पहचानेंगे कि हमारे इलाके में नेटवर्क है या नहीं है, टावर है या नहीं है, और टावर है तो क्या टावर है। तो यहाँ पर देखिए कुछ सिंबल है, इस सिंबल को देख करके पहचान सकते हैं। जैसे अगर कहीं पे ब्लैक आपको दिख रहा है तो यहाँ पर देखिए एक छोटा सा ब्लैक सिंबल है, यहाँ पे कोई अंडरग्राउंड कुछ होगा तो यहाँ पे नेटवर्क नहीं है एक छोटे से पॉइंट पे। उसके बाद आता है ये कलर, अगर ये कलर कहीं पे भी शो कर रहा है तो वहां पे टू जी होगा। ये मैं BSNL की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए अगर कहीं ग्रीन सिग्नल है तो यहाँ पे थ्री जी है। तो यहाँ पर देखिए पानीपत में तकरीबन यहाँ पे ध्यान देंगे, पानीपत में यहाँ पर देखिए थ्री जी है, पूरे एरिया में थ्री जी है। और साथ के साथ अगर इस कलर का है ऑरेंज कलर का तो वहां पे फोर जी भी है। तो हमारे पानीपत में फोर जी भी यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पर देखिए ये है ऑरेंज कलर, तो इस एरिया में फोर जी भी यहाँ पे है। यहाँ पे अगर फोर जी प्लस की बात करें तो फोर जी प्लस यहाँ पे नहीं है और फाइव जी भी यहाँ पे नहीं है, क्योंकि फाइव जी का भी टावर अभी इंस्टॉल करना बाकी है। तो यहाँ पे इस तरीके से देख सकते हैं कि आपके एरिया में थ्री जी है, टू जी है, फोर जी है। तो यहाँ पे हमारे एरिया में थ्री जी फोर जी दोनों है। तो मैं चाहूँ तो अपनी सिम को पोर्ट कर सकता हूँ, क्योंकि जो इंटरनेट मेरे को एयरटेल में मिल रहा है, जियो में मिल रहा है, वो यहाँ पे इस इलाके में BSNL में भी मिलने वाला है। तो यहाँ पे इस तरीके से चेक कर लेंगे। उसके बाद अब बात करें कि अपने सिम को पोर्ट कैसे करेंगे। तो पोर्ट करने के लिए सबसे पहले मोबाइल के होम पेज पे आना है। तो यहाँ पे आएंगे तो आपके फ़ोन में जो एसएमएस का एप्लीकेशन होता है उस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैसेज वाला एप्लीकेशन मैं ओपन कर लिया। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक आइकन दिखेगा मैसेज करने के लिए, इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पे टाइप करना है वन नाइन डबल जीरो। उसके बाद यहाँ पर देखिए एसएमएस में आएंगे और यहाँ पे आपको कैपिटल लेटर में लिखना है port, P O R T, उसके बाद स्पेस और जो भी आपका नंबर है उस नंबर को यहाँ पे टाइप करेंगे। तो इस तरीके से नंबर को टाइप कर देंगे। आप अपना नंबर, जिस भी नंबर को आप पोर्ट करना चाहते हैं उस नंबर को ध्यान रखिएगा कि वो सिम इसी फोन में होना चाहिए जिसमें आप ये एसएमएस कर रहे हैं, और उस सिम में रिचार्ज भी होना चाहिए। और यहाँ पे एक बात और ध्यान रखिएगा कि अगर आपके फोन में रिचार्ज है, जैसे मान लीजिए कि मैं तीन महीने का रिचार्ज कराया हूँ और अभी पोर्ट करता हूँ, तो जो भी हमारा रिचार्ज है ये बेस्ट चला जाएगा।
जब BSNL में पोर्ट होगा तो वहाँ पे फिर से रिचार्ज कराना होगा, मतलब नंबर पोर्ट होता है, रिचार्ज ट्रांसफर नहीं होता है। तो जब आपका रिचार्ज खत्म हो जाए या फिर एक दो दिन रहेगा खत्म होने में, तभी आप यहाँ पे पोर्ट करें और जो भी नंबर है वो पहले लिख करके रख लें, क्योंकि नंबर भी डिलीट हो जाता है। तो ये सभी बातों को ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर देखिए मैं नंबर टाइप कर दिया, उसके बाद यहाँ पर देखिए सेंड बटन है, सेंड पर क्लिक करेंगे। अब जैसे ही सेंड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, जस्ट यहाँ सेंड पर क्लिक करेंगे। अब सेंड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए अब आपको यहाँ पे एक से दो मिनट तक वेट करना होगा और पोर्ट करने के लिए यहाँ पर देखिए हमें कोड मिल जाएगा। अब जैसे मैं यहाँ पे एक से दो मिनट वेट किया तो यहाँ पर देखिए मेरे पास दो एसएमएस आया है, मैं आपको दोनों दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए पहला है कि आपके पास 6.09 बैलेंस है और इसकी वैधता जीरो जीरो है। यहाँ पर देखिए 100 दिनों के लिए बची है, तो ये हमें कह रहा है कि अभी आप यहाँ पे पोर्ट ना करें। यदि आप पोर्ट आउट करना जारी रखते हैं तो आप मौजूदा लाभों को खो देंगे। जैसे मैं आपको पहले ही बताया कि अगर कोई रिचार्ज है, कोई बैलेंस है तो ये खत्म हो जाता है। तो अगर आप एक महीना का, दो महीने का, एक साल का रिचार्ज है तो उसे पहले खत्म करें, उसके बाद ही आप पोर्ट करें। उसके बाद यहीं पर देखिए दूसरा भी हमारे पास एक मैसेज आया है, इस मैसेज पर मैं क्लिक करता हूँ। अब जैसे उस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए जो मैसेज है, ध्यान दीजिए यहाँ पे मेरा नंबर और यहाँ पे यूपीसी, यहाँ पे मेरे को कोड मिल गया है। यहाँ पर देखिए ये होता है कोड, जब भी आप पोर्ट करेंगे तो इस कोड का जरूरत होता है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पे कोड अब मिल गया है। अब मेरे को क्या करना होगा, एक दूसरा सिम लेना होगा। तो मैं क्या करूंगा, अब जाऊंगा मैं किसी भी शॉप पर जो भी सिम बेचते हैं और वहां पे जिस भी कंपनी का आपको सिम चाहिए, मेरे को BSNL का चाहिए तो मैं BSNL का ले लूंगा और यहाँ पर ये कोड मैं उनको दूंगा कि मेरे पास यूपीसी कोड है और इस कोड को मैं दूंगा तो ये जो मेरा नंबर है ये नंबर उस सिम में अप्लाई हो जाएगा और इसी नंबर से मेरा वो BSNL का सिम चालू करके साथ के साथ वो लोग दे देते हैं। तकरीबन एक से डेढ़ घंटा उसमें टाइम लगता है और साथ के साथ एक्टिवेट हो जाता है, लेकिन उसमें कोई भी रिचार्ज हमें नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर देखिए अब हमारा काम यहाँ पे खत्म हो गया है। जैसे ही यूपीसी कोड आपको मिलता है, ये कोड लेकर के आपको जाना है किसी भी स्टोर पे और वहां पे सिम लेना है और इस कोड को दे देना है। उनके पास सिम एक्टिवेट करने के लिए उनके मोबाइल में एक एप्लीकेशन होता है जिससे वो एक्टिवेट करते हैं। तो ये कोड जैसे ही डालेंगे तो ये जो हमारा नंबर है, यही नंबर जो वो नया सिम देंगे उस नंबर में ये सिम अप्लाई हो जाएगा और इसी नंबर से मेरे को BSNL का सिम मिल जाएगा और उस सिम को मैं इस फ़ोन में डाल करके यूज कर सकता हूँ। और ये जो सिम है, अभी इस फ़ोन में जो एयरटेल का सिम है ये बेकार है, ये ख़त्म हो जाएगा, तो इसको मैं तोड़ करके फेंक सकता हूँ। यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा कि जब भी आप सिम पोर्ट करवाने दुकान पे जाएंगे तो आपको अपना आधार कार्ड लेकर के जाना है और अगर ये सिम आपके नेम पे है तब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये जो सिम है जैसे मान लीजिए आपके पापा के नाम पे है तो आपके पापा का।